नमस्ते, आज हम अध्यन करेंगे कोटिल्य के प्रशासन में कार्मिक वैवस्ता कोटिल्य ने प्रशासनिक वैवस्ता के सुचारू संचालन के लिए कार्मिक वैवस्ता अर्थार्थ कमचारियों का चैयन, प्रयशिक्षन, वेतनमान, पदोनत्ति आदी विशेयों पर विस्तित वर्णन किया है फर्स्ट हम देखेंगे चैयन ववर्गी करन कौटिली ने राजिक कमचारियों को दो वर्गों में विबक्त किया है पहला युक्त, दूसरा उप्युक्त, कौटिली ने प्रशासने कदिकारियों को उप्युक्त की संग्या दी है तता अधिनस्त कमचारियों को युक्त माना है कौटिले का मत है कि युक्त वा उप्युक्त दोनों स्रेणियों के राज्जे कमचारियों को निउक्ति प्रदान करते समय उनके पद के दायतों और कारे शेत्र को भली बांती निर्दारित कर दिया जाना चाहिए ताकि उन्हें अपने दाइतों के विशे में कोई ब्रह्म न रहे तता विबिन अधिकारी वा कमचारी एक दूसरे के कारे शेत्र में अनावश्यक हस्तशेपना कर सके कोटिले ने कमचारियों वा अधिकारियों की नुक्ति के लिए चयन की विवेक समत प्रणाली को आवश्यक माना है योगीता और निपुंटा के आदार पर ये नुक्तियां दी जानी चाहिए नेक्स्ट है कमचारियों के लिए आचार सहीता कौटिली ने राजकी कमचारियों के लिए एक विस्तित आचार साहिता का प्रतिपादन किया है उसमें निम्नलिकित अप्यक्षाएं बताई गई है पहला अपने निर्धारित अधिकाशेत्र के अनुरूपी कारिये करना दूसरा सत्य भाशन तीसरा वेवार में सिष्टाचार और शालिंता का निर्वा चोथा कमचारियों में पारस पर एक गुटबंदी न करना पांचवा सदेव राजा का हिद चिंतक रहना चट्रा शास के हिद की बात को निर्भिकता पूर्वक उच्चस्त अधिकारियों से कहना और साथवा राज्य से ध्वेश न रखना तीसरा पॉइंट देखेंगे अब हम वेतन, वेतनमान वेतन व्रदी कोटिले ने प्रशासनिक अधिकारियों वे कमचारियों को उनके पद के अनुसार वेतन देने का समर्थन किया है कोटिल्य का मत है कि कमचारियों को परियाप्त वेतन दिया जाना चाहिए जिससे कि वे अपने परिवार का अच्छी तरह भरन पोशन कर सके कोटिल्य ने विभिन वर्गों के अधिकारियों और कमचारियों के लिए उनके कारिय और योगिताओं के अनुरूप वेतनमान निर्दारित करने पर बल दिया है प्रशासनिक अधिकारियों के वेतनमानों की कौटिल्य ने सामाने ते तीन संकलास अविकार की है आचारिय, मंत्री, पुरोईत, सैनापती वा युवराजादी को कौटिल्य ने एकी स्रेणी में मानते हुए 48,000 पर वाशिक वेतन निर्दारित किया है द्वित्य स्रेणी में द्वारपाल, अंतरवेशिक, आयुदगाराद्यक्ष, समाहर्ता, सनीधाता को समलित किया है और इनका वेतन 24,000 पर वाशिक निर्दारित किया है नायक, पौर, वेवारी, कर्मानतिक, राश्टरपाल, अंतरव, निमनस्त स्रेणी के मंत्रियों को कौटिल्य ने 30 स्रेणी का वेतनमान प्रदान करते हुए 12,000 पर वाशिक वेतन दिया जाना उचित माना है वेतनमान की चतुत स्रेणी में कौटिल्य ने सैनाके विविन अंगों के अध्यक्षों तता प्रशासन की कतिपई महतरपुन विभागों के अध्यक्षों को समलित किया है तता उन्हें 4000 पन वाशिक वेतन देना उचित माना है वेतनमान की पांचवीस अंगला में कौटिल्य ने शिक्षकों, पश्वां के प्रशिक्षकों, चिकित्सकों तता प्रशासन की कतिपई कम महतरपुन विभागा अध्यक्षों को समलित किया है तता उन्हें 2000 पन वाशिक वेतन देना उचित माना है अन्य कमचारी शिल्पकार आदी को कौटिल्य ने वेतन की 36 रेनी में रखा है और उनके लिए किसी निश्चित वेतनमान का प्रतिपादन करने की अपिक्षा यह वैक्त किया है कि उनकी योगीता है तता उनसे लिये जाने वाले कारियों की मात्रा के अनुरूपों ने 500 पन वाशिक से 1000 पन वाशिक वेतन दिया जाना उचित है अब हम देखेंगे पदोनती कौटिल्य ने कमचारियों को पदोनती के विश्य में एक निश्चित नीती का प्रतिपादन करते हुए शासक को परामश दिया है कि वे कमचारियों वे अधिकारियों को उनके द्वारा करते हुएं के निश्चा पूर्वक पालन के आदार पर पदोनती देकर प्रोसाहित करता रहे पदोनती के लिए कोटिली ने कमचारी या अधिकारी के कारिय के समुचित मुल्यांकन को आवश्यक माना है नेक्स्ट है अवकाश कोटिली ने कमचारें के आकस्मिक अवकास आस्वस्ता की इस्तति में चिकित्सा अवकास तता विशेस अवसरों पर पर्व अवकास प्राप्त करने के अधिकार का समर्थन किया है कोटिली का मत है कि कमचारें को दिये जाने वाले ऐसे अवकास सवेतनिक होने चाहिए कोटिल्य की माननीता है कि यदि किसी अवकाश के दिन भी कमचारी से कार्य करना आवश्यक प्रतित हो तो उसे अतिरिक्त वेतन प्रदान किया जाना चाहिए छटा सेवा निवरती लाव कोटिल्य ने कमचारियों की आयू अधिक हो जाने पर तता उनकी कारे की शमता कम हो जाने पर उन्हें सेवा से निवरत कर दिये जाने की वेवस्ता की है उन्होंने शासक को परामस्ट दिया है कि वह कमचारियों की सेवा निवरेति के पश्चात उनके भरण पोशन के लिए पैंशन की व्यवस्ता करे राजके सेवा के अदिन किसी कमचारी की मृतिव हो जाने पर कौटिल्य ने उसे मिलने वाला वेतन उसकी पतनी वा पुत्र को प्रदान किया जाना उचित माना है कौटिल्य ने कार्मिक प्रशासन के विभिन पक्षों पर इस पर रष्टिकों प्रतिपादित किया है और एक ऐसी कार्मिक नीती प्रसुत की है जिसमें कमचारियों की दक्षता उनके मनमबोल को बनाई रखने एवं उनकी आर्थिक सुरक्षा तीनों प्रश्णों पर समान रूप से बल दिया गया है धन्यवाद